असलाम आलेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पालक की ऐसी लाजवाब टेस्टी और हिल्दी सबजी जो आपके घर में बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगी और आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे एकदम कम मसालों के साथ बनाई जाती है ये रेस्पी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो लहसुनी पालक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है 300 ग्राम पालक पालक लेने के बाद मैंने इसका डंठल जो था वो निकाल दिया है रिमू कर दिया है डंठल निकाले के बाद मैंने इसको 4-5 बार धो डाला है और धोने के बार ड्राय कर लिया है इधर मैंने पानी ले लिया है और पानी को मैंने बॉयल कर लिया है बॉयल करने के बाद इसमे को वाइल कर लेंगे रिपालग कुझा भालोंगे इसको हम वाइल कर लींगे दो सब्सक्रम को निकाल के इदर साइड में मैंने ले लिया ठंडा पानी और पानी हमें बर्फ डाल लिया है थाकि जब हम इस्वी कर tended कि उतह दे और बालória में ढाल देंगे पालत को पल्स मोट पे इसको पीषना है दरदरा बहुत बारीक नहीं पीषना है पेस्ट नहीं बनाना है इससे क्या होता है कि दरदरा पीषेंगे तो जब हम बनाएंगे लहसुनी सबजी तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो ये देखिए, इसको मिक्सी की जार में डाल के मैंने पल्स मोट पे चलाया है और फाइन पेश्ट नहीं बनाया है इस तरह से अब इधर मैंने कड़ाई ले ली है और कड़ाई में डाल देंगे देसी घी, ये देसी घी है दो टेबली स्पून लेसुनी पालक बनाने के लिए आप देसी घी का ही यूज करियेगा, तेल का नहीं तो मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है और देसी घी में डालेंगे हम ये शफैजीरा वन टीस्पून तोड़ा सा इसको पिटटने देंगे और इसमें डाल देंगे लहसुन, लहसुन को मैंने बारीक बारीक काट लिया है और इसका पेश्ट न बनाईएगा बारीक बारीक काट येगा क्योंकि हम यहां लहसुनी पालक बना रहे हैं तो लहसुन जादा से इसमें जाएगी और देशी घी में बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इसको थोड़ा सा हम घुलाबी होने देंगे लहसुन को और इसी के साथ डाल देंगे हम यह दर मैंने साइस का प्यास था तो मैंने बारिक बारिक इसको काट लिया है बारिक काट के ही डालिएगा और इसको भी हम फ्राय कर लेंगे और इसी के साथ डाल देंगे हम यह अद तारत मैंने इसमें डालक में उख्ली में इसको दरदरासा कर लिया है पेष्ट को अब साथने प्यास केुशके आशक को भून लेगे त अब इस पढ़ाइंट पर हम डाल हैंगे इसमें पाटा भी डाल सकते हो, और तीन मिनट हो गया है, बैसन का कच्छपन खतम हो चुका है, भुन गया है, इस पॉइंट में डाल देंगे, ये लार्ग साइस का मेरे पास था टमाटर तो मैंने बारिक बारीक काट लिए है, इसको आप बारीक बारीक ही काट के डालिए गा, मिर्च पॉडर क्योंकि मैंने हरी मिर्च चार से पांच कूट के डाली थी अधरत के साथ तो मिर्च भी आप अपने टेस्ट के कोडिंग लीजिए गा और यह वन फॉर्ट टी स्पून है हल्दी पॉडर शामिल कर देंगे हम इसमें और यह हाफ टी स्पून है धनिया पॉडर और टमाटरों को भून लेंगे लोटू मीडियम पे फिलेम कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए लिड लगा देंगे जब तक भूनेंगे इसको कि जब तक इसका घी सर्फेस पे आनी जाता है तीन मिनट हो गया है लिड हटा लेते हैं घी भी सर्फेस पे आ गया है टमा मिक्सी के जार में फड़ा सा पानी मेंоме 8-15 स्बून डाल कि इसको डालूंगी क्योंकि मैं पालख तो डाल लिया था मिक्सी के जार में दरदरा करने के लिए नहीं डाला था और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों के साथ और लो फिलेम पे इसको दस मिनट के लिए हम पकने देंगे खुला इसमें लीड नहीं लगाएंगे ताकि पालक का कलर जो है बरकरार रहे तो दो से तीन मिनट हुआ है मुझे इस तरह बीच बीच चलाते रहिएगा और इस कलर जो है मेंटेन रहे और दस मिनट के लिए पकाएंगे कि पालक का खतम हो जाएगा तो इस तरह से हम खोल के ही पकाएंगे पालक को तो इस पॉइंट पर हम डाल देंगे इसमें यह मेरा हुममेड गर मसाला है वन टीजपून गर्रम शाला पौडर और इसी के साथ डालें कि अच्छे से हम रखांच से ख़र्श क्रेंगे फ्रेश क्रीम डालने से हैं पलग का टेक्ट्षर और टेष्ट दोनों अहीफ बहू मिला दूसरा पैन तड़का लगाने के लिए और इसमें डालेंगे दो टेबल इस्पून भरबर के देसी घी देसी घी का ही इस्तेमाल करिएगा तेल का नहीं क्योंकि इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और जायका बढ़ जाता है घी गरम हो गया है सबसे पहलेंगे हम इसमें हाफ टीसपून सफैज जीरा इसका भी तड़के में फिलेवर बहुत अच्छा आता है और इसी के साथ डाल देंगे लहसुन तिक हम लहसुनी सब्जी बना रहे हैं तो इसमें लहसुन का जाधा यूज होता है और इसका फिलेवर बहुत अच्छा आता है जो हम लेसुन का तड़का लगाते हैं तो इसको बुलाबी होने देंगे फिलेम को मैंने आफ कर दिया है और डाल देंगे हम कटी हुई ये साबुत लालमिच ताकि जले न तो सर्वीम बॉल में मैंने सबजी पहले से निकाल ली थी और इसमें लगा देंगे हम तड़का तड़का हम पोर कर देंगे इसमें इन्शालला आपको रेस्पी बहुत पसंद आएगी वीडियो को लाइक शेर जरूर करिएगा मेरे चैनल पर पहली बार आएँ हैं तो चैनल को वन टाइम सब्स्राइब जरूर कर दीजिएगा साथ ही बेल नोटिफिकेशन आउन कर दीजिएगा ताकि मेरी निव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे दौाओ में याद रखिएगा थांकि फो वाचिंग दे वीडियो अलाहाफीज